हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं TUITION। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं ये स्पेशली वीडियो assam board के लिए एजुकेशन यानी कि ft semester, ft semester के एजुकेशन के पहले चैप्टर के हम लोग नोट डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो चलिए फटाफट देर ना करते इस वीडियो को देखते हैं। वीडियो को देखो, इससे पहले मैं बता दूं कि कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करके पूछ सकते हो। साथ ही साथ अगर इस पीडीएफ की लिंक अगर आप लोगों को चाहिए तो एक छोटी सी पेमेंट करके आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा कि कैसे लेना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला, पहला यूनिट है हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन। तो यहाँ पे देखो ना, कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन में सबसे पहले हम लोग फिल इन द ब्लैंक से स्टार्ट करते हैं। Education is derive from the Latin word dash, तो ये एडुकेयर। एडुकेयर मीन्स का मतलब क्या है, तो टू एनहेंस, टू डेवलप और to lead out. What, uh, the word duco means क्या होता है, टू लीड होता है। The word education is derive from dash word, तो ये लैटिन वर्ड है। Education is a dash process, तो क्या ये लाइफ प्रोसेस है, ठीक है, लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। उसके बाद है education is a dash process of development, तो ये कॉन्टिन्यूस है। According to dash education is a creation of sound mind in a sound body, तो ये किसने, किसने कहा था, एरिस्टोटल ने। Education has three types, dash, informal, non formal, तो ये होता है फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल होता है। तो dash is a bipolar process, तो education is a bipolar process. According to John education is a dash process, तो ये ट्राईपोलर प्रोसेस है। Modern education is dash centric, तो child centric. Informal education is not dash by society recognised. Dash has describe education as a bipolar process, तो John Adams. Formal education is dash fixed with a limited planned. तो इस तरीके के जो ना एम से छोटे छोटे जो ना 1 मार्क वाले क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे यहाँ पे। उसके बाद देखो ये सब सारे 1 मार्क वाले ट्रू फॉल्स, फिर वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिटेल में जो ना हम लोग हर कुछ, जैसे कि देखो व्हाट इज़ एजुकेशन, एजुकेशन क्या है, who said education is bipolar process, who said education is tripolar process, education is the manifesto of divine perfection already existing in man, who said this, Swami Vivekananda. तो सबसे पहले तो ये सब सारे जो है ना आप लोग को 1 मार्क वाले क्वेश्चंस आप लोग को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सब 1 मार्क वाले क्वेश्चंस है। तो 1 मार्क वाले क्वेश्चन जैसे कि और भी कुछ कुछ है, जैसे कि write one function of school, write one duty of school, है ना, वन फंक्शन ऑफ स्कूल क्या है, वन ड्यूटी ऑफ स्कूल क्या है, what is mean by open, open का मतलब क्या है, what is distance education, write one important functions of education towards society, how is Gandhi ji defined education. तो according to Gandhi ji by education I mean all the round drawing out of the best in child and man, body, mind, spirit.
What do you mean by the scope of education, scope of education क्या है। Give two definition of education, education का दो डेफिनेशन बताओ। Write two characteristics of distance education, दो कैरेक्टरिस्टिक्स बताना डिस्टेंस एजुकेशन का, ठीक है। Mention two merits of open education, दो मेरिट्स ऑफ ओपन एजुकेशन। उसके बाद write two characteristics of formal education, formal education का दो कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो ये शॉर्ट क्वेश्चंस के बाद जो है ना ये सब, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे टू मार्क वाले क्वेश्चंस, ये सब सारे आपको टू मार्क वाले क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो ये सब सारे टू मार्क वाले क्वेश्चंस हो गए। उसके बाद जो ये हो गए, उसके बाद यहाँ पे थोड़े से बड़े क्वेश्चन जैसे कि explain education as a bi bipolar process, फिर explain education as a tripolar process आपको मिल जाएगा, है ना। बाईपोलर में टीचर ये टॉट होता है, ट्राईपोलर में यह ये मिल जाएगा आप लोगों को, जिसमें स्टूडेंट, टीचर और सोसाइटी होता है। एक्सप्लेन करो education is a life long process. तो ये सब सारे जो है ना नोट्स आप लोगों को मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, एक छोटी सी पेमेंट करके ना आपको ये st semester की जो है ना एजुकेशन की नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड मैं करवा दूंगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। आप हमारे साथ जुड़े रहना, क्योंकि हम आने वाले वीडियोस में जो है ना जल्द से जल्द सेकेंड, थर्ड और फोर्थ जो है ना सारे यूनिट्स को हम लोग इसी तरीके से आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।